Good evening class, welcome to AD Smart Classes. I am your English mentor Swati. तो चलिए हम अपनी नेक्स्ट क्लास स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक काम करते हैं, कल का रिकॉल कर लेते हैं। कल जो हमने वर्ड्स पढ़े थे एक बार उनका रिवीजन कर लेते हैं। तो कल हमारा पहला वर्ड क्या था? इगोइस्ट, which means जो अपने बारे में बात करता है, सेल्फ सेंटर्ड, जो जिसकी दुनिया सिर्फ अपने ऊपर होती है कि मेरा क्या इसमें फ़ायदा होगा, मेरा इसमें क्या बेनिफिट होगा। सेकेंड वर्ड था जिसमें एक टी एक्स्ट्रा था, इगोटिस्ट। इगोटिस्ट क्या होते हैं? जो सिर्फ अपने बारे में, अकम्प्लिशमेंट के बारे में बात करते हैं, जो बोस्टफुल होते हैं, जो सिर्फ अपने भलाई के बारे में बात करते हैं, उनको बोलते हैं आप इगोटिस्ट। नेक्स्ट वर्ड आपका क्या था? इंट्रोवर्ट, जो बहुत शाई नेचर के, रिजर्व नेचर के होते हैं। नेक्स्ट आपका होता है एक्सट्रोवर्ट, और इनका मिक्स होता है एम्बीवर्ट। एम्बी मीन्स जो बोथ होते हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव। किसी भी चीज़ के दो पहलू होते हैं तो उसके पॉजिटिव और नेगेटिव दो पहलू होते हैं, दोनों ही होते हैं। एम्बी मीन्स बोथ। एम्बी से मिलकर एक वर्ड होता है एम्बीडेक्स्ट्रस। डेक्स्ट्रस जो आपका है, डेक्स्टर एक लैटिन वर्ड है जिसका मीन्स होता है राइट हैंड। मीन्स आपका राइट हैंड ज़्यादा स्किलफुल होता है इन कंपेरिजन टू आपके लेफ्ट हैंड से। तो लैटिन लैंग्वेज में डेक्स्टर मीन्स होता है राइट हैंड, डेक्स्टर मीन्स होता है स्किलफुल, और इसका जस्ट आपका फ्रेंच वर्ड हो जाएगा एड्रॉइड। एड्रॉइड मीन्स होता है दक्ष। तो एड्रॉइडनेस क्या हो जाएगा आपका? नाउन हो जाएगा। एड्रॉइडनेस, डेक्स्टर ये आपके स्किलफुल के कैरेक्टर में आ जाते हैं। तो आप इसको क्या बोलेंगे फ्रेंच में? एम्बीडेक्स्ट्रस मीन्स जब आपके दोनों हाथ एक जैसे वर्क करने लगते हैं, मतलब आपका लेफ्ट हैंड और आपका राइट हैंड एक जैसे वर्क करते हैं, तो उसको आप क्या कहते हैं? एम्बीडेक्स्ट्रस। जैसे आपने मूवी देखी होगी थ्री इडियट्स, थ्री इडियट्स में जो वायरस रहता है, उनका जो डीन रहता है, उसके दोनों हाथ कैसे वर्क करते हैं? दोनों हाथ बहुत ईजिली एक तरीके से वर्क करते हैं, दोनों हाथ उसके राइट हैंड की तरह वर्क करते हैं। उसी का सिनोनिम क्या हो जाएगा? एड्रॉइड। एड्रॉइड और डेक्स्टर मीन्स एक तरह से ये होता है आपका स्किलफुल होना, और इसका जस्ट ऑपोजिट क्या हो जाएगा? आपका ऑपोजिट हो जाएगा सिनिस्टर। सिनिस्टर एक आपका फ्रेंच वर्ड है जिसका मीन्स होता है क्लमजी, अगली, भद्दा होना। मीन्स होता है आपका ऑकवर्ड होना, जो चीज़ आपको पसंद नहीं आती, तो ये उसका क्या हो जाएगा? ऑपोजिट हो जाएगा। उसका एक और वर्ड होता है गॉश। गॉश मीन्स भी यही होता है आपका अगली, क्लमजी होना, जो चीज़ें जो आपका लेफ्ट हैंड होता है, इसको आप एक तरह से कह सकते हो आपका लेफ्ट हैंड। लोग जो लेफ्टी होते हैं ना, उनके पेरेंट्स उनको फोर्स करते हैं कि आप लेफ्ट हैंड से मत लिखो। लेफ्ट हैंड वाले लिखने वाले को क्या कहा जाता है कि वो बहुत ज़्यादा पढ़ने में एजुकेटेड नहीं होते हैं, उनका पढ़ाई में दिमाग नहीं लगता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? लेफ्ट हैंड को गॉश बोलते हैं। अब नेक्स्ट वर्ड आपका क्या था?
आपका नेक्स्ट वर्ड था, जैसे कि कल आपने पढ़ा ऑल्टर। ऑल्टर मीन्स अदर, जो दूसरों के बारे में सोचता है उसको हम क्या बोलते हैं? ऑल्ट्रुइस्ट। ऑल्टर मीन्स अदर। जैसे अगर आप समटाइम कपड़े खरीदने जाते हो, वो लूज फिटिंग के होते हो, तो आप क्या कहते हो? ऑल्ट्रेशन करवाने जा रहे हैं। क्या करवाने जा रहे हैं हम? ऑल्ट्रेशन मीन्स उसमें कुछ चेंजेस करवाने जा रहे हैं। अगर वो एल साइज़ है और हमको एम साइज़ आता है तो हम उसको क्या करवाएंगे? ऑल्ट्रेशन कराने के बाद हम उसमें चेंजेस कराते हैं, उसको क्या बोलते हैं? ऑल्ट्रेशन कराना, किसी में कुछ चेंजेस कराने। अगर आपकी किसी से लड़ाई हो जाती है लेकिन आप हाथापाई नहीं करना चाहते हो और बॉक्सिंग नहीं करना चाहते हो, तो आप उसमें क्या करोगे? आपका सिर्फ वर्बल डिस्प्यूट होता है, मीन्स भाई तुमको देख लेंगे, भाई तुमको देख लेंगे, तो उसके लिए आप क्या वर्ड यूज़ करते हो? ऑल्टरकेशन। जैसे बोलते हो ना भाई वाद विवाद हो गया, आपकी किसी से वाद विवाद होना, सिर्फ लड़ाई होना, वर्बल डिस्प्यूट होना, उसको हम क्या बोलते हैं? ऑल्टरकेशन। यहाँ पे एक बात को दूसरे ने कहा कि हम तुमको देख लेंगे, दूसरे ने भी कहा हम तुमको देख लेंगे, तुम ऐसे इंसान हो, तुम वैसे इंसान हो, एक दूसरे से लड़ाई करना, उसको क्या बोलते हैं? ऑल्टरकेशन, वर्बल डिस्प्यूट। तो ये हमारे कल वाले वर्ड थे जिनका एक बार रिवीजन हो चुका है। अब हम चलते हैं हम आज के नए अपने टॉपिक पर, जिसका है how to talk about doctors. जैसे हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं क्लिनिक पे, तो हर चीज़ का अपना एक अलग स्पेशलिस्ट होता है, तो वहाँ पे डॉक्टर्स को क्या बात करते हैं, जैसे कि हमने कल पढ़ा था मीजोगाइनस, तो गायने मीन्स क्या होता है? लेडीज़, गायने मीन्स विमेन। तो यहाँ पे क्या है? गायनकोलॉजिस्ट, लॉजी मीन्स पढ़ना, और आईएसटी हमने कल आपसे बात की थी, उस पर्सन को बोलते हैं जो उस पर्सन का जो मेडिकल में एक्सपर्ट्स होते हैं लेडीज़ के, उनको क्या बोलते हैं? गायनकोलॉजिस्ट। लेडीज़ स्पेशलिस्ट डॉक्टर जो होते हैं, जो इनके बारे में इनका स्पेशली ख्याल रखते हैं, उनको क्या बोलते हैं? गायनकोलॉजिस्ट। अब नेक्स्ट वर्ड ऑब्स्टेट्रिशियन, ये आपको क्या होते हैं? एक तरह से मिडवाइफ होती है। मिडवाइफ जो आपका लैटिन में वर्ड है ऑब्स्टेट्रिक्स का मीन्स होता है जब विमेन जो होती है लेबर पेन में होती है, उस टाइम उनके सामने जो स्टैंड होते हैं, जो लेडीज़ स्टैंड होती हैं, उनको बोलते हैं मिडवाइफ। ये आपका ओरिजिनल वर्ड हो जाता है ऑब्स्टेट्रिक्स। इसमें क्या होता है, ये जो विमेन जो ladies during labour pain, after labour pain जो उनका ख्याल रखती है, उनको बोलते हैं ऑब्स्टिट्यूशन। स्पेशली आप कह सकते हो जो बेबी की डिलीवरी होती है उस टाइम, जब डिलीवरी के टाइम पे जो होते हैं तो डिलीवर बेबी, उनको क्या बोलते हैं? ऑब्स्टेट्रिशियन। नेक्स्ट वर्ड है आपका पेडियाट्रिशियन। पेडियाट्रिशियन तो आप सबने ही सुना होगा, जो छोटे बच्चों के डॉक्टर्स होते हैं। पेडोज मतलब होता है चाइल्ड, तो पेडियाट्रिशियन शियन मीन्स होता है नाउन। तो ये क्या हो जाएंगे, जो स्पेशलिस्ट किस चीज़ के स्पेशलिस्ट होते हैं, जो बच्चों के स्पेशलिस्ट होते हैं, चाइल्ड के स्पेशलिस्ट होते हैं। इन्फेंट के बारे में जो टॉडलर्स होते हैं, पहले जो इन्फेंट्स होते हैं आपके, इन्फेंट मीन्स होता है नवजात शिशु, आपने कई बार पढ़ा भी होगा। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, इन्फेंटिसाइड पढ़ा होगा। इन्फेंटिसाइड मीन्स क्या होता है? साइड मीन्स किसी का मर्डर करना, तो इन्फेंट मीन्स हो जाता है नवजात शिशु। तो नवजात शिशु के जो स्पेशलिस्ट होते हैं, जो उनके डॉक्टर होते हैं, उनको बोलते हैं पेडोज। पेडोज से आपने एक वर्ड पढ़ा होगा अगर आपने बीएड किया होगा या टीचिंग का कोई भी एग्ज़ाम दिया होगा तो उसमें पढ़ा होगा पेडागॉजी आएगी। पेडागॉजी या सीडीपी आपने पढ़ा होगा, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी। तो पेडा मीन्स क्या होता है? चाइल्ड। और एगोस मतलब क्या होता है? अगोक्स मीन्स होता है टू लीड समवन, किसी को लीड करना। तो यहाँ पे आपका वर्ड क्या है? पेडागॉजी। किसको लीड कर रहा है? टू चाइल्ड को डेवलप, चाइल्ड को लीड करना, चाइल्ड का डेवलपमेंट करना, उसको क्या बोलते हैं? पेडागॉजी। इसी से एक रिलेटेड वर्ड होता है आपका, आपने पढ़ा होगा डेमो। जब आप डेमो देते हो, इंटरव्यू देते हो या किसी को कुछ बात अपनी एक्सप्लेन करते हो तो लोग कहते हैं भाई डेमो दे दो। तो डेमो आप किसको दोगे? किसी पर्सन को दोगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को डेमो देना। तो लो डेमो मीन्स होता है पर्सन। और डेमोगॉस मीन्स क्या होता है? डेमोगॉस को हम इससे एक यहाँ पे एक समझते हैं, जैसे कि डेमोगॉस मीन्स होता है आपका, मीन्स होता है लोगों को मिसलीड करना। मिसलीड का क्या काम होता है? जो लोगों को भड़काते हैं, इंसाइट करते हैं, प्रोवोक करते हैं, उसके लिए होता है। लोगों को, डेमो मीन्स लोग और गॉज मीन्स लीड करना। जब लोगों को हम मिसलीड करते हैं, किसी चीज़ के लिए भड़काते हैं, उसके लिए हम क्या एग्जाम्पल यूज़ करते हैं? डेमोगॉग यूज़ करते हैं। और नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या था? डर्मेटोलॉजिस्ट। आपने पढ़ा होगा डर्मा। कई बार लोगों के यहाँ स्किन में बर्न हो जाता है, किसी चीज़ से जल जाते हैं या स्किन में कोई इश्यूज़ हो जाते हैं, किसी चीज़ का स्कार्स रह जाता है, तो हम लोग क्या कहते हैं? मेडर्मा क्रीम लगा लो। तो मेडर्मा क्रीम किस लिए यूज़ होती है? स्किन में यूज़ होती है ना। स्किन में जो भी आपके इश्यूज़ होते हैं उनके लिए आप मेडर्मा क्रीम यूज़ करते हो। तो डर्मा क्रीम आपने कहाँ यूज़ की है? स्किन पे यूज़ की है। तो स्किन पे यूज़ करने के लिए आपने कौन सी क्रीम यूज़ की? मेडर्मा। डर्मा मीन्स होता है स्किन। डर्मिकूल पाउडर आप लगाते हो, पाउडर कहाँ लगाते हो? डर्मिकूल स्किन पर लगाते हो, तो डर्मा मीन्स होता है स्किन। और डर्मेटोलॉजिस्ट मीन्स वो पर्सन जो आपकी स्किन का स्पेशलिस्ट होता है, जिसके लिए आप स्किन के इश्यूज़ के लिए जाते हो, सनबर्न हो गया है, एक्जिमा हो गया है, सोराइसिस टाइप की प्रॉब्लम्स होती है, उसके लिए आप कहाँ जाते हो? डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाते हो। इसी में एक वर्ड होता है आपका जिसको बोलते हैं टैक्सीडर्मिस्ट। टैक्सीडर्मी मीन्स क्या होता है? वो पर्सन, टैक्सी मीन्स होता है बिजनेस करना, सेल करना। तो वो इंसान जो आपकी क्या करता है, स्किन को सेल करता है। समटाइम आप देखते होगे एनिमल की स्किन को सेल किया जाता है अच्छे खासे रेट पर, उसको बोलते हैं टैक्सीडर्मी। एक वर्ड होता है आपका पैकीडर्म। पैकीडर्म मीन्स होता है वो एनिमल जिनकी स्किन की जो क्वालिटी होती है काफ़ी मोटी होती है, थिक स्किन होती है, उसको बोलते हैं पैकीडर्म। कई बार बोलते हैं ना भेड़ की खाल पहन के बैठना या फिर बैल की खाल पहन के बैठना, उसको बोलते हैं जिनकी, जिन जानवर की, जिन एनिमल की स्किन काफ़ी थिक होती है उसको बोलते हैं पैकीडर्म। अभी एक हम देखते हैं, जैसे हमने पढ़ा है जो भूकंप आता है आपका अर्थक्वेक आता है, उसी टाइप की स्किन भी होती है। एपी मीन्स बाहरी, एपी सेंटर होता है, उसी टाइप से एपी मतलब होता है आउटर और डर्म मीन्स स्किन। तो आपकी जो स्किन की आउटर मोस्ट लेयर होती है उसको क्या बोलते हैं? एपिडर्म। आपका नेक्स्ट वर्ड है, आपके नेक्स्ट वर्ड पे मूव करते हैं, उसको क्या बोलते हैं? डर्मेटाइटिस। क्या हो जाएगा नेक्स्ट वर्ड आपका? डर्मेटाइटिस में मीन्स होता है स्किन में इन्फ्लेशन होना। जब आपको इन्फ्लेमेशन हो जाते हैं, स्किन में इश्यूज हो जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाते हैं, उसके लिए हम ये वर्ड यूज़ करते हैं। आपको बहुत ज़्यादा स्किन में इश्यूज आ जाते हैं या फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, सनबर्न्स होता है, उस टाइप के इश्यूज़ के लिए जब हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो हमको ये इश्यूज़ हो जाते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ हम मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड क्या है? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। और ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आपके बेसिकली क्या होते हैं? जो मेडिकल एक्सपर्ट होते हैं आइज़ के लिए, उनको बोलते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। इसमें क्या होता है, आपने पढ़ा होगा मोनोक्यूल, मोनोक्लू, बाइनोकुलर्स। बाइनोकुलर्स मीन्स जो आपकी विज़न को, बाइनोकुलर्स क्या होते हैं, जो आपके विज़न की क्वालिटी को इम्प्रूव करते हैं, उसमें डबल लेंस लगा के। मोनो मीन्स एक आई के लिए, जब आपको स्किन में, आपकी आईज़ में प्रॉब्लम होती है उसके लिए होता है। ये जो आपका है ऑकल वर्ड, ऑकलिस्ट वर्ड ये आपका ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट का काफ़ी एंशियंट वर्ड है। इसी में आपका आता है ऑप्टिशियन और ऑप्टिमिस्ट, ऑप्टिमेट्रिस्ट। ये क्या होते हैं, ये आपके डॉक्टर्स नहीं होते बेसिकली। ये क्या करते हैं, जैसे आपको ग्लूकोमा है या आज में कोई इन्फेक्शन है या आपका जो विज़न है उसको चेक करने के लिए होते हैं, इनको बोलते हैं। और जो ऑप्टिशियंस होते हैं, ऑप्टिशियंस क्या होते हैं, ये बेसिकली आपको ग्लासेस प्रोवाइड कराते हैं, जो आपके चश्मे का नंबर होता है, इन सबको देखना, इन सबको चेक करना, वो इनका काम होता है। नेक्स्ट वर्ड आते हैं हमारे, नेक्स्ट हमारा वर्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड हो जाता है, इसको बोलते हैं कार्डियोलॉजिस्ट। आपने कभी न्यू ईयर पे इस छोटे पर क्या होगा, आपने ग्रीटिंग कार्ड्स बनाए तो कार्ड का मीन्स क्या होता है? बेसिकली कार्ड किसको बोलते हैं, कार्ड किस लिए यूज़ होता है? कार्ड मीन्स होता है हार्ट। तो ये जो डॉक्टर हो गए, ये किस चीज़ के डॉक्टर हो गए? अब आप बताइए, कार्ड क्या होता है? हार्ट। तो ये किस चीज़ के डॉक्टर हो गए, किस चीज़ के स्पेशलिस्ट हो गए? हार्ट के स्पेशलिस्ट। जब हमें हार्ट में कोई प्रॉब्लम होती है, जब हार्ट रेट बहुत ज़्यादा होती है या किसी को हार्ट अटैक आता है, हार्ट में किसी इश्यू होता है, तो उसके किसके पास जाते हैं? हार्ट स्पेशलिस्ट के बाद। उसको क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं कार्डियोलॉजिस्ट। जब हमें बहुत ज़्यादा हार्ट की सिर्फ इश्यूज होते हैं तो यहाँ पर जाते हैं, तो हम किसके पास जाएंगे? कार्डियोलॉजिस्ट का। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को आप स्किप बिल्कुल नहीं करेंगे, फुल वीडियो को देखेंगे, क्योंकि ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी आता है और आपके स्पेलिंग एरर्स में भी कई बार आता है।
नेक्स्ट वर्ड चलते हैं हमारे नर्वस सिस्टम, जो हमारी बॉडी का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, नर्वस सिस्टम, आपका स्पाइनल कॉर्ड, ये सब के जो स्पेशलिस्ट होते हैं उनको क्या बोलते हैं? न्यूरोलॉजिस्ट। कहते हैं ना कि मेरी फिंगर्स में बहुत दर्द हो रहा है, स्पाइनल कॉर्ड में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, वेन्स में बहुत दर्द हो रहा है, तो ये बोलते हैं ना किसी न्यूरोलॉजिस्ट को दिखा लो। आप किसी अच्छे न्यूरोलॉजिस्ट को जानते हो? आपसे यही पूछा जाता है। तो कब बोलते हैं? जब उनको नर्वस सिस्टम में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो हम किसके पास जाते हैं, किस एक्सपर्ट के पास? लॉजी मीन्स होता है स्टडी और लॉजिस्ट मीन्स होता है उस चीज़ का एक्सपर्ट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, न्यूरोलॉजिस्ट किस चीज़ का एक्सपर्ट हो गया हमारा? नर्वस सिस्टम का एक्सपर्ट हो जाता है। नेक्स्ट वर्ड हमारा आता है साइकेस्ट्रिक्स। साइकेस्ट्रिक क्या होता है? जब आपको एलिवेट करना, जैसे आपको इमोशंस में प्रॉब्लम है, इमोशनल प्रॉब्लम है, या आपको मेंटली कोई प्रॉब्लम है, आपको नींद नहीं आ रही, आपको टेंशन हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा डिप्रेशन हो रहा है, आप एग्ज़ाम नहीं क्लियर कर पा रहे हो, या आपके घर में किसी ने कुछ कह दिया, तो आपको अलग-अलग तरह के नेगेटिव थॉट्स आते हैं। तो जब आप उस चीज़ के डॉक्टर के पास जाते हो तो आप उसके क्या बोलते हो? साइकेट्रिक के पास जा रहे हो। तो ये क्या हो जाएगा आपका साइकोलॉजी जो होती है उससे रिलेटेड जो डॉक्टर होते हैं, इमोशनल प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना, उसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं? साइकेट्रिक्स बोलते हैं। ठीक है। Thank you for watching this video. Thank you class. Please like, share and subscribe our channel.